श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, महाशिवरात्रि का व्रत, जिसे सभी औरतें अपने घर की सुख शांति एवं अपने पति की लंबी उम्र आयु के लिए करती हैं, और कुंवारी स्त्रियां यह व्रत अपने जीवन में अच्छा वर पाने के लिए महादेव को प्रसन्न करती हैं और उनकी पूजा करती हैं। दोस्तों, महाशिवरात्रि का व्रत एक साल में एक बार आता है और भगवान शिव के परम भक्त इसका इंतजार साल भर करते हैं। दोस्तों, पौराणिक शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि इस दिन भगवान शिव का विवाह संपन्न हुआ था, जिसे महाशिवरात्रि के रूप में माना जाता है। दोस्तों, लेकिन आज हम बात करने वाले हैं कि आखिर महाशिवरात्रि पर जो बेर चढ़ाया जाता है इसका क्या महत्व है और इसे लोग क्यों चढ़ाते हैं। दोस्तों, आप भी सोच रहे होंगे कि महाशिवरात्रि पर बेर क्यों चढ़ाया जाता है। तो दोस्तों, बने रहिए हमारी आज की इस वीडियो के साथ। दोस्तों, हो सकता है कि वीडियो छोटी बने, लेकिन वीडियो को पूरा देखना है, क्योंकि आज हम आप लोगों को इस वीडियो में बेर का महत्व बताना चाहते हैं कि आखिर लोग बेर क्यों चढ़ाते हैं। लेकिन इससे पहले एक लाइक तो बनता है और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। दोस्तों, बेर का बहुत ही बड़ा महत्व माना जाता है और कहा जाता है कि जो व्यक्ति महाशिवरात्रि के दिन बेर चढ़ा दे उसके घर में कभी कलेश नहीं होता है और उसके घर में किसी भी प्रकार की बीमारी का प्रवेश नहीं होता है। दोस्तों, कहा जाता है कि बेर को चढ़ाने से बेर को चढ़ाने से आपके घर में किसी भी प्रकार की बीमारी का प्रवेश नहीं होगा। और अगर आपके घर में कोई बीमार व्यक्ति है या फिर उसे किसी भी प्रकार की बीमारी हो रही है, तो जो आप शिवलिंग पर महाशिवरात्रि के दिन बेर चढ़ा रहे हो, उस बेर में से एक बेर ले जाकर उस बीमारी से ग्रसित इंसान को खिला दीजिए। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि अगर वह व्यक्ति उस बेर को खा ले तो उस व्यक्ति के सभी रोग कट जाते हैं और वह व्यक्ति अपने जीवन में स्वस्थ हो जाता है और वह बीमारियां उस व्यक्ति का साथ छोड़ जाती हैं। दोस्तों, बेर का बहुत ही बड़ा महत्व है। कहा जाता है ना कि बेर को खाने से सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं और बेर घर में सुख शांति का समृद्ध रखता है और बेर से घर में धन दान में भी वृद्धि होती है। दोस्तों, यह होता है महाशिवरात्रि पर बेर चढ़ाने का महत्व है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें।